हेलो स्टूडेंट्स, आज हम यहाँ देखेंगे कि एन का जो म्यूचुअल फंड से रिलेटेड अभी एक कोर्स चल रहा है, इसके अंदर जिन कैंडिडेट्स का एन के लिए सर्टिफिकेशन का एनरोलमेंट हो चुका है, जिन्होंने एप्लीकेशन कर दिया था, उन्होंने अभी चेक करना है अपना ईमेल, क्योंकि अब आपको आ चुका है एक ईमेल जिसका नाम है एन I S M certification. इस नाम से आपको आपका जो सर्टिफिकेशन है उसके बारे में कुछ यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको आई हुई है। तो आपको N I S M certification इस नाम से एक ईमेल आया होगा, उस ईमेल को आपको ओपन कर सकते हैं आप यहाँ पर। जैसे आप देखिए कि यहाँ पर एक ईमेल आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर लिखा है N I S M certification. तो इसको हम ओपन करना है आपको। यहाँ पर ओपन करने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस तरीके से आपका जो ईमेल है मोबाइल में आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ लिखा है thank you for registering at N I S M online certification systems, please verify your email by clicking on the verification link below. Alternately you may copy paste the following link in your browser. तो यहाँ पर बिल्कुल कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे जो आपको क्लिक here का ऑप्शन आपको दिख रहा है, ये जो क्लिक here का आपको ऑप्शन दिख रहा है, इस क्लिक here के ऊपर आपको क्लिक कर देना है सिंपली। और उसके बाद आपको मिलता है एक ये वाला विंडो जिसके ऊपर ईमेल वेरीफाइड लिख के आ रहा है। आपको यहाँ पर देख सकते हैं ईमेल वेरीफाइड ऐसा लिख के आ रहा है। Your email has been verified, your profile will now be reviewed by the NISM in next 3 working days. In case of any discrepancy, you will be notified through email or SMS. You may continue to log in using your email and password. You will, however, be able to enroll for the exam. तो जो भी है ये यहीं तक आपको अभी करना है, आपको सिर्फ ईमेल वेरीफाइड यहाँ पर कर लेना है। तो क्लिक here का बटन दबा देना है आपको पिछला वाला, और उसके बाद इस पेज पे आने के बाद जब आप यहाँ पर क्लिक here भी दिखा हुआ है, नीचे आप देख सकते हो सबसे नीचे भी क्लिक here का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर भी आपको क्लिक कर लेना है। और अगर आप आगे बढ़ते हो इस केस में तो यहाँ पर आपको पूछता है ये आपका ईमेल एड्रेस और पासवर्ड फॉर द लॉगिन। तो यहाँ पर आपको रुक जाना है, अभी आपको सिर्फ इतना ही करना है, यहाँ पर आपको कोई लॉगिन वगैरह अभी नहीं करना है। तो ध्यान रहे जितना अभी मैंने बोला है आपको दो बार क्लिक here के ऊपर क्लिक करना है। पहला तो उसमें जो आपको ईमेल आया हुआ है, और दूसरा जब ये ब्राउज़र का पेज ओपन हो जाता है तो वो जो क्लिक here का है वहाँ पर भी आपको क्लिक कर देना है, आपका ताकि ईमेल जो है वो वेरीफाई हो जाए। Thank you very much.